एवरीवन, नमस्ते, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel best notes tutorial पर। आज की वीडियो में हम 20 इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ को डिस्कस करने वाले हैं, जो कि आपके उत्तराखंड के आने वाले किसी भी एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। आप सभी लोग वीडियो के अंत तक बने रहिए और वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए आज की एमसीक्यूज़ की क्लास शुरू करते हैं। तो पहला एमसीक्यू है आप लोगों के लिए, नैनीताल की खोज वर्ष 1841 में किसने की थी? ऑप्शन नंबर ए है शंकराचार्य, ऑप्शन बी है प्रद्युम्न सिंह, या ऑप्शन सी है पी बैरन और ऑप्शन नंबर डी है फ्रैंक स्मिथ। तो सही जवाब होगा आपका option number C, P Barron. Nainital झील की खोज कब हुई थी? सन 1841 में, और किसने की थी? वो की थी पी बैरन ने। ऑप्शन नंबर सी आपका सही जवाब होगा। अगला एमसीक्यूज है आपके लिए, केदारनाथ धाम किस जनपद में स्थित है? ऑप्शन नंबर ए है चमोली, ऑप्शन नंबर बी है उत्तरकाशी, ऑप्शन नंबर सी है आपका टिहरी और ऑप्शन डी है रुद्रप्रयाग। सही जवाब होगा आपका रुद्रप्रयाग। केदारनाथ धाम किस जनपद में स्थित है? वो है रुद्रप्रयाग में। एमसीक्यू है, Jim Corbett national park museum कहाँ स्थित है? रामनगर, कालाढूंगी, रानीखेत, नैनीताल। तो कालाढूंगी आपका सही जवाब होगा option number B. Jim Corbett national park का जो म्यूजियम है यानी संग्रहालय, वो है कालाढूंगी में। दोस्तों यदि अभी तक आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। और यदि आप UKPSC और UKSSSC की टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आप हमसे वेबसाइट पर भी जुड़ सकते हैं। स्क्रीन पर आपको ऐप का नाम बी एन ट्यूटोरियल नाम से शो हो रहा होगा और बाकी पीडीएफ आपको व्हाट्सएप ग्रुप में मिल सकते हैं। क्यों है, कुमाऊं का चाणक्य नाम से प्रसिद्ध है बद्रीदत्त पांडे, हर्षदेव जोशी, इंद्रमणि बडोनी, गोड़द्वार। तो सही जवाब होगा आपका हर्षदेव जोशी। सही जवाब होगा आपका Harshdev Joshi, option number B. Kumaon का चाणक्य नाम से प्रसिद्ध है हर्षदेव जोशी जी। सो अगला एमसीक्यूज है, बुग्याल किसे कहते हैं? तो थोड़ा सा यहाँ पे हम पढ़ेंगे झरने को। ऑप्शन बी है पहाड़ों के बीच हरे चारागाह को, ऑप्शन नंबर सी है पहाड़ों के बीच रेत के टीले को और ऑप्शन नंबर डी है समतल मैदान को। तो सिंपल भाषा में बुग्याल क्या होते हैं? बुग्याल होते हैं पहाड़ों के बीच हरे भरे चारागाह, यानी जैसे पहाड़ है फिर बीच में कोई समतल जी सी जगह है, वहाँ पे हरे भरे जो चारागाह है उनको हम कहते हैं बुग्याल। यदि आपने बुग्यालों का सफ़र भी किया है तो ज़रूर कमेंट में बताइए। अगला एमसीक्यू है, ओम पर्वत निम्नलिखित में से किस मार्ग पर स्थित है? रूपकुंड ग्वालदम मार्ग, बद्रीनाथ सतोपंथ मार्ग, केदारनाथ कागभुसदो मार्ग और ऑप्शन नंबर डी है मालपा मानसरोवर मार्ग मार्ग। सही जवाब होगा आपका मालपा सरोवर मार्ग, ऑप्शन नंबर डी। तो अगला एमसीक्यू है, उत्तराखंड में बोली जाने वाली बोलियां निम्नलिखित में से कौन सी हैं?
मंडियाली या और भोजपुरी, गढ़वाली और कुमाऊनी, मगही और मैथिली और मेवाती और बघेली। सही जवाब होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, गढ़वाली और कुमाऊनी। आप सभी उत्तराखंड से देख रहे होंगे तो आपको पता होगा कि उत्तराखंड में जो अधिकांशतः भाषा बोली जाती है या बोली बोली जाती है वो है गढ़वाली और कुमाऊनी। अगला एमसीक्यू है, उत्तराखंड राज्य के किस ज़िले में राष्ट्रीय रक्षा अकादमी स्थित है? पौड़ी, देहरादून, पिथौरागढ़, नैनीताल। तो सही जवाब होगा आपका देहरादून। ऑप्शन नंबर बी आपका सही जवाब है। उत्तराखंड राज्य के ज़िले में राष्ट्रीय रक्षा अकादमी है देहरादून में। ओके, अगला एमसीक्यू है, उत्तराखंड में पेट्रोलियम विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? रुड़की में, पंतनगर में, देहरादून में, नैनीताल में। सही जवाब है आपका देहरादून में। उत्तराखंड में पेट्रोलियम विश्वविद्यालय कहाँ है? वो है देहरादून में। अगला एमसीक्यू है, निम्नलिखित में से कौन सा उत्तराखंड राज्य का प्रतीक चिन्ह नहीं है? कस्तूरी मृग, चिंकारा, ब्रह्मकमल और बुरांस। सही जवाब है आपका चिंकारा। यानी उत्तराखंड राज्य का जो प्रतीक चिन्ह है, हम राज्य पशु की बात करें तो कस्तूरी मृग, राज्य पुष्प की बात करें तो ब्रह्मकमल और राज्य वृक्ष की बात करें तो बुरांस। तो ये तीनों क्या हैं? उत्तराखंड के प्रतीक चिन्ह हैं, इनमें से चिंकारा नहीं है। अगला एमसीक्यू है, अगला एमसीक्यू है, अलकनंदा और भागीरथी का संगम स्थल कहाँ है? देवप्रयाग, रुद्रप्रयाग, नंदप्रयाग और कर्णप्रयाग। तो देवप्रयाग आपका सही जवाब होगा। अगला एमसीक्यू है, गढ़वाल के इतिहास में झांसी की रानी की संज्ञा किसे दी गई है? तीलू रौतेली, महारानी गुलेरिया, जिया रानी, गौरा देवी। तो तीलू रौतेली आपका सही जवाब है। अगला एमसीक्यू है, महात्मा गांधी ने उत्तराखंड के किस स्थान को भारत का स्विट्जरलैंड कहा था? मसूरी, कौसानी, औली और रानीखेत। तो सही जवाब है कौसानी। ऑप्शन नंबर बी आपका सही जवाब है। जब महात्मा गांधी उत्तराखंड आए थे तो उन्होंने भारत का स्विट्जरलैंड कौसानी को कहा था। अगला एमसीक्यू है, नीलकंठ महादेव का प्रसिद्ध मंदिर किस जनपद में स्थित है? टिहरी गढ़वाल, रुद्रप्रयाग, पौड़ी और देहरादून। तो सही जवाब है आपका पौड़ी। नीलकंठ महादेव का जो प्रसिद्ध मंदिर है वो है, यानी नीलकंठ एक मंदिर है पौड़ी गढ़वाल में, जो कि महादेव का एक प्रसिद्ध मंदिर है। अगला एमसीक्यू है, वीर चंद्र सिंह गढ़वाली का संबंध किससे है? काकोरी कांड, मेरठ सैन्य विद्रोह, चौरी चौरा कांड, पेशावर सैन्य विद्रोह। तो पेशावर कांड आपने सुना होगा, पेशावर सैन्य विद्रोह आपका सही जवाब है। वीर चंद्र सिंह गढ़वाली का संबंध था पेशावर कांड से। अगला एमसीक्यू है, उदय शंकर नृत्य अकादमी की स्थापना कहाँ हुई है? अल्मोड़ा, देहरादून, श्रीनगर और रानीखेत। तो सही जवाब होगा आपका अल्मोड़ा में। अगला एमसीक्यू है, नेहरू पर्वतारोहण संस्थान की स्थापना कब हुई थी? चौदह नवंबर उन्नीस सौ इक्यानवे, अगला एमसीक्यू है, नेहरू पर्वतारोहण संस्थान की स्थापना कब हुई थी? चौदह नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन में, चौदह नवंबर उन्नीस सौ पैंसठ में, तीस नवंबर 2000 में और पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ इक्यानवे में। तो सही जवाब होगा आपका चौदह नवंबर उन्नीस सौ पैंसठ में। ऑप्शन नंबर बी आपका सही जवाब है। नेहरू पर्वतारोहण संस्थान की स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ में हुई, चौदह नवंबर को, जो कि उत्तरकाशी में है। अगला है, उत्तराखंड स्थित भारत तिब्बत की सीमा पर बसा अंतिम भारतीय गांव का क्या नाम है? ढोड डोढरा क्वार, माणा, नाड़ी मार्ग, कालू चक्र। तो सही जवाब होगा आपका माणा। माणा भारत का एक अंतिम गांव कहते हैं माणा को, और यही है जो कि उत्तराखंड में स्थित है। अगला एमसीक्यू है, बद्रीनाथ धाम किस शहर में स्थित है? होपफुली आपको ये कंप्लीट होगा। देहरादून में, रुद्रप्रयाग में, पौड़ी में और चमोली में। तो सही जवाब है आपका चमोली में। बद्रीनाथ धाम चमोली ज़िले में स्थित है। तो अगला एमसीक्यू है, कार्बेट नेशनल पार्क किस ज़िले में स्थित है? नैनीताल, चमोली, अल्मोड़ा, हरिद्वार। तो सही जवाब है नैनीताल में। कार्बेट नेशनल पार्क कहाँ है? वो है नैनीताल में। तो दोस्तों आज की क्लास यहीं पे एंड करते हैं। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी और आप एंड तक जुड़े रहे होंगे। तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो बने रहेगा वीडियो के साथ, तब तक के लिए tata, bye bye, take care.